हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, Barkha rani aye है। बरखा यानी बारिश, यह एक कविता है। बच्चों, आपको वर्षा ऋतु कैसी लगती है? एक बार विचार जरूर कीजिएगा। पाठ परिचय है, प्रस्तुत कविता में वर्षा ऋतु में होने वाले परिवर्तनों तथा मस्ती का सुंदर वर्णन किया गया है। यानी बच्चों, वर्षा ऋतु, बारिश जब आती है, जब बारिश का मौसम आता है तो पूरा वातावरण कैसा हो जाता है, इस कविता में बताया है। तो आइए जानते हैं। नभ में है घनघोर घटाएं, अंधकार में सभी दिशाएं, ठंडी ठंडी चली हवाएं, Barkha rani aye है। बच्चों, कवि कह रहे हैं कि नभ यानी आसमान में काले काले बादल छाए हैं, चारों ओर अंधकार सा छा गया है, हवा ठंडी ठंडी सी चल रही है क्योंकि Barkha rani यानी बारिश हो रही है। पर फैलाकर मोर नाचते, टरटर मेंढक गीत सुनाते, कोयल पपीहा शोर मचाते, Barkha rani aye है। तो बच्चों, जब बारिश होती है तो मोर अपने सुंदर से पंख फैलाकर नाचने लगते हैं, मेंढक टर-टर करने लगते हैं, कोयल पपीहा चू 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 करके शोर मचाते हैं। तो कितना सुंदर दृश्य हो जाता है जब बारिश होती है। बिजली चमकी चमचम चम, बरसा पानी छम छम छम, आओ नाव बनाए हम, Barkha rani aye है। तो बच्चों, कवि कहते हैं कि बारिश में बिजली चमचम चमचम करके चमकती है और पानी झम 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 आवाज करके गिरता है। और जब पानी गिरता है, बारिश होती है तो पानी सब जगह भर जाता है। तो बच्चे छोटी-छोटी कागज की नाव बनाकर उसी पानी में तैराते हैं और बहुत मजे करते हैं। आगे है, विद्यालय में छुट्टी होगी, अब तो जमकर मस्ती होगी, करनी नहीं पढ़ाई है, Barkha rani aye है। तो बच्चों, आपने देखा ही होगा, जब वर्षा ऋतु आती है तो पानी चारों तरफ भर जाता है क्योंकि वर्षा रुकती ही नहीं, और सभी जगह पानी भरने के कारण स्कूलों में छुट्टी घो-, की घोषणा कर देते हैं।
तो जब छुट्टी हो जाती है तो बच्चों को बड़ा मज़ा आता है, क्योंकि वो घर बैठे-बैठे इस वर्षा का आनंद लेते हैं। यही इस कविता में बताया गया है कि जब वर्षा होती है, Barkha rani आती है तो कितने मज़े हो जाते हैं सभी बच्चों के और पूरा वातावरण कितना सुंदर दिखाई देता है। आशा करती हूँ कि आपको यह कविता समझ आ गई होगी। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।